Doston, अगर आपका अकाउंट बैंक ऑफ बड़ौदा में है और आप अपने अकाउंट को एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच या दूसरी शाखा में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने अकाउंट को घर पर अपने मोबाइल फ़ोन से एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच में ट्रांसफ़र कैसे करेंगे। इसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन में bob world application open करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर लॉगिन पिन डालकर इसको लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप इसे लॉगिन करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होगा। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा व्यू ऑल अकाउंट्स, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सेविंग अकाउंट्स का, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर और बैलेंस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होगा। अब आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा request for saving account transfer, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होगा। अब आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर यहाँ पर क्लिक करना है और आपको अपना अकाउंट नंबर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप अपना अकाउंट नंबर सेलेक्ट कर लेंगे तो यहाँ पर आपको आपकी ब्रांच देखने को मिल जाएगी और उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा चूज द न्यू ब्रांच. अब यहाँ पर आप अपनी वो ब्रांच चूज करेंगे जिस ब्रांच में आप अपने अकाउंट को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको स्टेट नेम यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपना राज्य सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको सिटी नेम इस पर क्लिक करना है और आप यहाँ पर आपको वो ज़िला सेलेक्ट कर लेना है जिस ज़िले में आप अपने अकाउंट को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आपको सर्च पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च पर क्लिक करेंगे तो उस ज़िले के अंदर बैंक ऑफ बड़ौदा की जितनी भी शाखाएं होंगी वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। अब आपको यहाँ पर वो शाखा सिलेक्ट कर लेनी है जिस शाखा में आप अपने अकाउंट को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा रीजन फॉर अकाउंट ट्रांसफ़र। अब यहाँ पर आपको अपना एक रीजन देना है कि आप किस कारण से अपने अकाउंट को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, वो यहाँ पर आपको डाल देना है। और उसके बाद आपको नीचे तो यहाँ पर आपको अपना एड्रेस देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं। और अगर आप अपने एड्रेस को चेंज करना चाहते हैं तो आपको ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा एडिट परमानेंट एड्रेस, उसके आगे आपको एक बॉक्स मिलेगा, इस पर टिक कर देना है। उस पर टिक करने के बाद आप अपने एड्रेस को चेंज कर सकते हैं।
उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड का, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको अपना एड्रेस चेक कर लेना है। चेक करने के बाद आपको कन्फर्म पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कन्फर्म पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी ट्रांजैक्शन पिन डाल देनी है। जैसे आप अपनी यहाँ पर ट्रांजैक्शन पिन डाल देंगे तो आपका अकाउंट ट्रांसफ़र हो जाएगा। इसी तरह आप bob world app से अपने बैंक अकाउंट को बैंक ऑफ बड़ौदा की एक शाखा से दूसरी शाखा में ट्रांसफ़र कर पाएंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like, share and YouTube channel को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।